अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर ले और मेरे सभी वीडियो को देखें लाइक करें और शेयर करें मैंने G20 पर World Environment Day पर वीडियो बनाए है और आपके साथ शेयर किये है तो आप जरूर देखिए उनको इसके अलावा Know Your English का जो सेगमेंट है उसमें भी मैंने बहुत सारे इंगलिश के शब्दों और फ्रेजिस के बारे में बताया है तो आप जरूर देखिए उसको और बताने क हो तो बहुत कुछ है आपके लिए लेकिन समय की थोड़ी कमी रहती है और इस वज़ा से मैं आपके पास थोड़ी देर के लिए ही उपस्तित हो पाती हूं तो आज वर्ड ओशन डे है पांच जून को हम लोगों ने वर्ड एंवार्मेंट डे मनाया था और आज वर्ड जाता है और जैसा कि नाम से इस पश्ट है कि इसमें हम विश्व के जो महासागर है उनके सरक्षण की बात करते हैं आपको पता ही होगा कि विश्व में पांच महासागर है वैसे कुछ लोग इसे साथ भी कहते हैं यह महासागर है तो अपना हमारा जिसको हम अपना परोसी ह हिंद महासागर या इंडियन ओशन इसके अलावा पैसिफिक ओशन प्रशान्त महासागर और एट्लांटिक ओशन या एट्लांटिक महासागर और इसके अलावा सदर्न ओशन और इसके अलावा आक्टिक ओशन पैसिफिक ओशन और एट्लांटिक ओशन बहुत विशाल है और कि Northern Pacific and Southern Pacific के तौर पे और Northern Atlantic Ocean और Southern Atlantic Ocean के रूप में अगर बाड़ दे तो साथ Oceans हो जाते हैं और इसके अलावा आप जानते ही हैं कि बहुत सारे समुद्र भी हैं सी जिनको हम कहते हैं वो भी हैं तो एक और महा सागर हैं और दूसरी और सागर हैं जैसे Black Sea, Dead Sea, Red Sea इस तरीके के हम हमारा अरब सागर तो यह सभी Water Bodies हैं और विश्व की लगभग सत्तर प्रतिश्यत जो हमारी पृत्वी है सत्तर प्रतिश्यत उसका भाग पानी से बना है वाटर से बना है और आज इस्थिती यह हो गई है कि हमने अपने सागर को सागर को कह लिजे महा सागरों को भी नदि से ही इसे यही कच्रा आगे समुद्रों में जाकर मिल जाता है समुद्रों को भी हमने नहीं छोड़ा है हमारे जहाज उनको पॉल्यूट करते हैं कई बार हमने सुना है कि जहाज का अगर मान लीजे कि कोई एक्सिडेंट हो गया या अन्य किसी प्रकार की दुरगटना सब्सम्राइब या थे बनी हिज़ा पतनी जान फिरह दोगं सही कर्याय नहीं मिल रही है मचली की बहुत सारी जो प्रजातियां की और लुप्त प्राय हुती जा रही ता seriously जो major species जिनके बारे में हम सुनते हैं जो human friendly भी है dolphin की बात अगर हम कर ले तो उनकी भी प्रजाती जो है वो खत्रे में पड़ गई है तो महासागर जैव विविदता से भरे हुए है और हमारा जो environment है उसका ये बहुत important part है हमारा जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसमें अनेक प्रकार के जीव है अनेक प्रकार के उसमें organs है अंग है और उनी में से oceans भी है तो oceans न केवल हमारे लिए एक water body है बलकि ये हमारा जो environment है उसका एक हिस्सा है और हमें उनको बचाने की जरूरत है अगर हम महासागरों को बचाएंगे तो हमारी जो जैव विवित्ता है वो बची रहेगी आपको मालूमी है कि हम जो भी कुछ प्राप्त करते हैं पृत्वी से उसके लिए हमको पृत्वी के प्रती आभारी होने की आवश्यक्ता है तो महासागरों से मिलने वाले संसाधनों की छती होने से हमें रोकना है और इसलिए ये दिवस बनाया जाता है विश्व महासागर दिवस के उप में हम इसको मनाते हैं क्योंकि ये जो महासागर है वो विश्व की आर्थिक विवस्था, अर्थ विवस्था से जुड़े हुए हैं, ये लोगों को भोजन और पोशन दोनों ही देते हैं, कहीं पर ये हमारे टूरिजम के लिए हैं, तो कहीं पर इनसे हम तेल प्राप्त करते हैं, तो कहीं हम इनसे जो जैविक विविदता वाले भाग हैं, उन समुद्रों से फिशिंग को लेते हैं तो प्रदूशन, ग्लोबल वार्मिंग ऐसी समस्याओं ने पर्यावरण का भी छरण कर दिया है और सागर में जो रहने वाले जीव जन्तु हैं उनके लिए भी खत्रा पैदा कर दिया है इसको देखते हुए ही इस दिन को मनाने का निश्या किया गया दरसल इस दिन आठ जून को विश्व महासागर दिवस के रूप में मनाई जाने का आरंभ हम देखते हैं अर्थ समिट से जो 1992 में हुई थी रियो दिजेने रियो में और उसके बाद ओशन इंस्टिटूट ऑफ कैनेडा और कैनेडा इंटरनेशनल सेंटर ने विश्व महासागर दिवस को मनाने का प्रस्ताव रखा जिसे 2008 में युनाइटेड नेशन्स ने एकसेप किया और 2009 में 8 जून से इस दिन को मनाने का कारे आरंब कर दिया गया पहली बार जब इस दिवस को मनाया गया तो इसकी थीम थी वन ओशन वन वर्ड और जिससे की सभी को ये समझ में आये कि सबकी जिम्मेदारी है महासागरों को बचाने की तो आज का ये दिन बड़ा बहत्वपूर्ण है अगर आप समुद्र के किनारे रहने वाले लोगों में से है तो आपको पता है कि समुद्र में अगर पानी बढ़ेगा जैसा कि बार बार प्रेडिक्ट किया जा रहा है तो उन जगों के लिए खत्रा होगा जो समुद्र तल से बहुत उपर नहीं है यहां तक कि माल्दीव को तो पूरे देश को ही डूपने का खत्रा है हमारे यहां मुंबई के लिए खत्रा बताया जाता है क्योंकि मुंबई तो पूरा सी से क्लेम की हुई जमीन पर ही बसा हुआ है तो अगर ग्लोबल वामिंग की वजह से पानी बढ़ेगा समुद्र में सी लेवल इंक्रीज होगा राइज होगा तो हुमन बिंग्स के लिए एक बड़ा खत्रा पैदा हो सकता है तो समुद्र जो हमारे लिए अनेक प्रकार से लाब दायक है जो हमारी सेहत के लिए लाब दायक है समुद्रतर के किनारे अगर आप सेर करें तो विटमिन डी आपको बढ़िया तरीके से मिल सकता है विटमिन डी का जो मुखि स्रोत है वो सूरज की किरने होती है तो अगर आप समुद्र के किनारे वोक करते हैं सन की رेज आपको मिलती है तो नैशली आप को विटमिन D मिलेगा, जिसकी आजकल बहुत कमी हो रही है, एक्टिव रहने के लिए भी बीच वेकेशन बहुत महत्वपोर्ण है, आप बीच के किनारे सेर कर सकते हैं, वॉकिंग कर सकते हैं, जोगिंग कर सकते हैं, मुंबई में, कितने लोग मेरीन ड्राइफ पर वॉक करते हुए चलते हुए दौर लगाते हुए जॉगिंग करते हुए नजर आते हैं तो समुद्र के किनारे सैर करने से आपको एक थरिपी भी मिलती है ये केवल आपको शारिरिकी स्वास्त नहीं देता है बलकि मानसिक रूप से भी आपको इससे लाव होता है आपको दिल को सुकून मिलता है तो धूप में बैठना, समुद्र की लहरों को देखना ये सब आपको खुशी प्रदान करता है आपको जो डिप्रेशन है वो दूर हो जाता है इसके अलावा क्रियेटिविटी बढ़ाने का भी एक अच्छा तरीका है समुद्र तट पर भूमाना आप समुद्र की किनारे बैठते हैं तो आप को कुछ क्रियेटिव होने का भी मन करने लगता है पेंट करने का मन कर सकता है, किताब ही पढ़ने का मन कर सकता है तो इसलिए बहुत जरूरी है कि आप बीच वेकेशन प्लान करें और समुद्र का आनंद लें लेकिन उसके साथ साथ अपनी जिम्मेदारी को भी हमें नहीं भूलना है और विश्व महासागर दिवस यही जिम्मेदारी याद दिलाने का एक तरीका है तो दोस्तों आपको यह भी बताना चाहूंगी कि 2022 में जो वर्ड ओशन डे की थीम थी वो था रिवाइटलाईजेशन कलेक्टिव एक्शन फॉर द ओशन यानि पुनर उद्धार और 2023 में वर्ड ओशन डे का थीम है प्लानेट ओशन द टाइट्स अर चेंजिंग इसके साथ आप से मैं एक बार फिर गुजारिश करूंगी कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें वीडियोज को देखें और लाइक कीजिए और शेयर कीजिए बैबै